Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Saifai के चांदगी स्टेडियम में सोमवार को पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव के जन्मदिन पर आयोजित दंगल के दौरान प्रसपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष शिवपाल सिंह यादव ने समाजवादी पार्टी के मुखिया Akhilesh यादव को अल्टीमेट्स दे दिया। कहा कि अब गठबंधन पर फैसला जल्द हो जाना चाहिए, अगर नहीं होगा तो हम लखनऊ में प्रसपा का बड़ा सम्मेलन करेंगे और अपने लोगों से राय लेकर आगे की रणनीति को तय करेंगे। दंगल को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि सपा को एक हफ्ते में गठबंधन या विलय का फैसला ले लेना चाहिए, वह गठबंधन या विलय करने को तैयार हैं। अगर एक हफ्ते के अंदर ऐसा नहीं होता है तो फिर लखनऊ में सम्मेलन करके अपने लोगों से राय कर फैसला लेंगे। कहा कि समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन करना हमारी प्राथमिकता है। नेताजी के जन्मदिन पर पूरे प्रदेश के लोग गठबंधन पर निर्णय की आस लगाए थे, अब जो भी हो जल्दी हो। शिवपाल सिंह यादव ने कहा कि नेताजी ने हमको पढ़ाया भी है, कुश्ती के दाव भी सिखाए हैं, राजनीति के बारे में भी बहुत कुछ सीखा है। एकता में ताकत होती है, परिवार में बिखराव होता है तो बहुत कमियां आती है। प्रसपा प्रमुख ने कहा कि हम अपने समर्थकों के लिए सौ सीटें चाहते थे, लेकिन हम अब पीछे हट गए, हम ही झुक गए। आज दो साल हो गए यह बात कहे हुए, लेकिन कोई बात अभी तक फाइनल नहीं हुई है। शिवपाल ने कहा कि गठबंधन के साथ साथ जो जीतने वाले लोग हैं उनको टिकट दे दो, हम विलय के लिए तैयार हैं। समाजवादी पार्टी तीन सौ तीन सीटों पर लड़ ले, हम केवल पचास भी जीत जाएं तो सरकार दो हज़ार बाईस में बन जाएगी। गठबंधन या विलय को लेकर अब बहुत देर हो चुकी है। दो हज़ार तीन में बन सकते थे सीएम। प्रसपा प्रमुख ने कहा कि मैंने हमेशा त्याग किया, मैं चाहता तो साल दो हज़ार तीन में मुख्यमंत्री बन सकता था, लेकिन मैंने नेताजी को दिल्ली से बुलाकर मुख्यमंत्री बनवाया। दूसरी पार्टियों के चालीस विधायक इकट्ठा किए थे, उस वक्त पच्चीस विधायक भाजपा के भी हमारे साथ थे, अजीत सिंह कल्याण सिंह भी साथ में थे। उन्होंने कहा कि बहुजन समाज पार्टी प्रमुख मायावती के कार्यकाल में हमारे लोगों पर अत्याचार हुआ था, तब विपक्ष में रहते हुए उनका विरोध किया था, कई बार आंदोलन किए थे। हमारे और कार्यकर्ताओं के संघर्ष से ही वर्ष दो हज़ार बारह में सरकार बनी थी। पहले लोग हमारे दल को छोटा दल कहते थे, लेकिन मथुरा से रथ निकलने के बाद लोगों ने, लोगों वालों को पता लग गया कि हमारा छोटा दल नहीं, हमारी प्राथमिकता पर आज भी समाजवादी पार्टी है। सरकार पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि इस समय देश की हालात ठीक नहीं है। भाजपा की सरकार में किसान, मजदूर, नौजवान, बुनकर सब परेशान हैं। महंगाई चरम पर है। हमारे हाथ में ताकत आई तो हर परिवार में एक बेटा या बेटी को सरकारी नौकरी मिलेगी, किसानों को खाद की कमी नहीं होगी। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.